Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Jammu Kashmir SET 2023 examination जो कि फर्स्ट अक्टूबर को कंडक्ट करवाया गया था, इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम कितना score आपको करना होगा, मिनिमम कितने मार्क्स आपको लाने होंगे, ये इस video में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो ऑलरेडी स्टूडेंट्स मैं आप सभी के साथ Paper 1 की ऑफिशियल आंसर की शेयर कर चुकी हूँ, जिससे अभी तक आप लोगों को एक क्लियर आइडिया हो चुका होगा कि Paper 1 में आप लोग कितना score कर पाए हो। तो आप सभी स्टूडेंट्स अगर ये video भी देखते हो तो आप लोगों को अपने रिजल्ट का एक क्लियर कट आइडिया अभी लग जाएगा। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर मैं आपको सब्जेक्ट्स की लिस्ट बता देती हूँ। सो, ये आपका सब्जेक्ट है, इधर आप लोग देख सकते हो कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जो भी आपकी कैटेगरी है उसको देख लीजिए एंड अपना score यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। जैसे कि अगर मैं केमिकल साइंस की बात करूं, ओवरऑल आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि Paper 1 100 मार्क्स का होता है, Paper 2 200 मार्क्स का होता है। ओके, एंड क्वालिफाई करने के लिए केमिकल साइंस के जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स को लगभग 214 नंबर लाने होंगे लगभग। ये देखो स्टूडेंट्स, फाइनल आंसर की नहीं है, फाइनल मार्क्स नहीं है, ये Most Expected है। सो, 214 अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर एग्जाम की कट ऑफ गई थी केमिकल साइंस स्टूडेंट्स की, तो इस बार हो सकता है 212 से लेकर के 217-18 के आसपास रहे। ये एक रेंज आप लोग मानकर चल सकते हो, ठीक है। सो एग्जैक्ट नंबर नहीं होगा, इससे दो नंबर ऊपर दो नंबर ज्यादा भी हो सकता है। वैसे केमिकल साइंस ओबीसी स्टूडेंट्स लगभग 196 के आसपास अगर score कर लेते हैं तो आप क्वालिफाई कर सकते हो। टॉप 6% में आने के आपके चांसेस इसमें बढ़ सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अर्थ साइंस 222, 188, 186, ST 188 and PWD 164। सो हमेशा ये जो कट ऑफ मैं आपके लिए अभी लेकर आई हूँ, ये कोई तुक्का नहीं मार रहे हम। जो भी प्रीवियस ईयर के एग्जामिनेशन हुए हैं, प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन के जो रिजल्ट्स आए हैं, उन सभी रिजल्ट्स को एनालाइज किया गया है एंड उसी एनालिसिस के बेस पर ये एक्सपेक्टेड मार्क्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर बाय चांस इस लिस्ट में आपका नाम नहीं है, आपके सब्जेक्ट का नाम नहीं है, मुझे कमेंट करके आप बता सकते हो, ठीक है। Life science 216, mathematics 204, physical science general category में यहाँ पर देख सकते हो 208, 190, 184, 172। अरब कल्चर में यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो एनसी है इसका फाइनल नहीं है, आप इन्हीं मार्क्स के आसपास उसका आइडिया लगा सकते हो, ठीक है। अरेबिक्स स्टूडेंट्स जो है 262 बहुत हाई कट ऑफ आपकी गई है, 300 में से 262 मार्क्स पर आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा। कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम या ज्यादा है, उस पर भी डिपेंड करता है, या कौन सा पेपर आप लोगों का पेपर 2 इजी आया है, डिफिकल्ट आया है, उस पर भी डिपेंड करता है कि आपकी कट ऑफ कम रहती है या ज्यादा रहती है। बुद्धिस्ट स्टडीज की बात करें तो 220 मार्क्स आपको लाने हैं जनरल कैटेगरी से अगर आप हो।
कॉमर्स के बहुत से स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं। सो कॉमर्स में 214 number, general category 194 for OBC, 188 for SC, 186 for ST and 160 marks for PWD। देखो यहाँ पर लगभग लगभग आ, देखो स्टूडेंट्स एक कंफ्यूजन और आप लोगों को होगा कि आप लोगों को पेपर देते समय नोटिफिकेशन में लिखा होता है कि 40% मार्क्स लाने पर आप लोगों को क्वालिफाई माना जाएगा, है ना। अब आप सोचोगे कि अगर आपके Paper 1 Paper 2 मिलाकर 40% आ गए, आप सोचोगे कि हम क्वालिफाई हो गए। अगर आपको भी ये कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। ये एक बेसिक क्राइटेरिया होता है, 40% बेसिक क्राइटेरिया है, इसमें क्वालिफाई नहीं किया जाता। क्वालिफाई तो देखो आप लोग मार्क्स देख ही रहे हो, ठीक है। ये है कि मिनिमम इतना आपको चाहिए, मैक्सिमम कितना भी जा सकता है, वो डिपेंड करता है स्टूडेंट्स हाईएस्ट कितना score कर पा रहे हैं। Okay, so computer science 218, Dogri, यहाँ पर आप सभी अपने सब्जेक्ट्स को देख लीजिए। ओके, इसके अलावा और भी सब्जेक्ट्स इधर अवेलेबल हैं, geography, Hindi, history, home science, Kashmiri, law, library science, management, mass communication. यहाँ पर जिधर भी एनसी लिखा है वो सभी एक एक्सपेक्टेड मार्क्स, एक रॉ मार्क्स देख सकते हो। एसटी जैसे यहाँ पर एनसी लिखा है, सो आप लोग ओबीसी वाले स्टूडेंट्स हो, आप लोग एसटी के बराबर के मार्क्स अपने कंसिडर कर सकते हो। एंड एससी वाले लगभग इसी रेंज के 160, 146 है, तो आप लोग 150 के आसपास अपना एक्सपेक्टेड score रख सकते हो, ठीक है। सो आइडिया है, इसको फाइनल मत समझिएगा, मैं बार बार कह रही हूँ। इसके बाद यहाँ पर म्यूजिक, फिलोसफी, ये सब देख लीजिए। पॉलिटिकल साइंस के भी बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो लगातार हमसे जुड़े हुए थे, आप सब भी यहाँ पर देख सकते हो क्या क्या मार्क्स रहते हैं। कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, बेझिझक मुझे कमेंट कर दीजिए। एंड uh, अब देखो JK SET Exam हो गया है। बहुत स्टूडेंट्स को ये चीज़ें नहीं पता होंगी कि JK SET Exam के बाद अब नेक्स्ट उनको क्या करना है। सो नेक्स्ट क्या करना है, इसके लिए भी अगर गाइडेंस चाहते हो कमेंट कर दीजिए। कई बच्चे कंफ्यूज होंगे कि क्या हम नेट की तैयारी करें, कई बच्चे कंफ्यूज होंगे कि हम जेके सेट के रिजल्ट का इंतजार कर लेते हैं, कई बच्चे कंफ्यूज होंगे कि अभी छोड़ ही देते हैं, अपने बस की नहीं है। कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल माइंड में है, मुझे पूछ सकते हो कमेंट करके। मैं ज़रूर आप लोगों को बेस्ट से बेस्ट प्रैक्टिकल सॉल्यूशन दूंगी, क्योंकि ये फेज सबके माइंड में आता है, ये क्वेश्चंस सबके माइंड में आते हैं कि अब क्या करना है। सो, उसका बेस्ट आंसर क्या हो सकता है, बेस्ट सॉल्यूशन क्या हो सकता है, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगी। बस आप अपने क्वेश्चंस मेरे साथ कमेंट करके शेयर कर दीजिए। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.